नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। देखिए, जमीन विवाद को लेकर अब हाईकोर्ट ने बड़ा आदेश जारी किया है। देखिए, अगर आप भी सोचते हैं कि आपकी पुश्तैनी जमीन है तो आप उसे अपने बाप-दादा की जमीन को बेच सकते हैं, तो आप ये खबर जरूर सुन लें, क्योंकि अगर आप अपने बाप-दादा की जमीन बेचना चाह रहे हैं तो अब वो काम जो है आपके लिए आसान नहीं होने वाला है। तो कैसे आप इन जमीनों को बेच सकते हैं, अपने काम के लिए रख सकते हैं और क्या प्रोसेस है जिसके बाद ही आप अपनी जमीन बेच सकते हैं, आइए आपको बताएंगे इस वीडियो में। bihar में आए दिन जमीन विवाद के मामले सामने आते रहे हैं। थाना और कोर्ट में करीब पंद्रह फीसदी केस भूमि विवाद से ही जुड़े होते हैं। सरकार और प्रशासन भी कोशिश में है कि भूमि विवाद के मामले निष्पादित हो ताकि विवाद बढ़े नहीं। बावजूद इसके प्रदेश में जमीन विवाद दिन पर दिन बड़ी समस्या बनती जा रही है। अब इस विवाद में हत्या तक कर दी जा रही है। हजारों हत्याओं और केस के बाद अब राज्य सरकार की नींद खुली है। सरकार भूमि विवाद के निपटारे के लिए एक ठोस कदम उठा रही है, जो एक मील का पत्थर साबित होगा। बता दें, प्रदेश में अब जमाबंदी कायम रखने वाले लोग ही जमीन की बिक्री कर सकेंगे। हाईकोर्ट patna का ये फैसला आया है। इसी के आलोक में मद्य निषेध उत्पाद और निबंधन विभाग ने एक आदेश जारी किया है। विभाग के उप निबंधक महानिरीक्षक मनोज कुमार संजय ने राज्य के सभी डीएम को पत्र भेज धरातल पर फैसले का अनुपालन सुनिश्चित कराने को कहा है। बताया गया है कि हाईकोर्ट के आदेश का व्यापक असर होगा और लोगों को जमीन विवाद से बहुत हद तक राहत मिलेगी, यानी ना विवाद होगा और ना कोर्ट और ना थाने का चक्कर काटना पड़ेगा। वहीं विभाग ने bihar राष्ट्रीयकरण नियमावली दो हज़ार आठ में बदलाव के साथ दस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को अधिसूचना जारी की कि इसके तहत जमाबंदी रखने वाले ही जमीन की रजिस्ट्री कर सकते हैं। लेकिन सरकार के इस फैसले के खिलाफ हाईकोर्ट में अपील दायर कर दी गई थी। आमोद बिहारी सिंह बनाम bihar सरकार के मामले में हाईकोर्ट patna का फैसला आने तक निबंधन विभाग ने जमाबंदी से संबंधित अपने आदेश पर रोक लगा दी थी। करीब चार वर्षों बाद हाईकोर्ट से ये मामला सलटा है। आपको बता दें कि राज्य सरकार के आदेश पर कोर्ट से मुहर लग गई है। वहीं राजस्व विभाग द्वारा एक दस्तावेज तैयार किया जाता है जिसे जमाबंदी या अधिकारों का रिकॉर्ड कहा जाता है। इस रिकॉर्ड में जमीन का मालिक कौन है, कितनी जमीन है सहित कई जानकारियां शामिल होती है। जांच के बाद राजस्व अधिकारी हर पांच साल में जमीन की जमाबंदी को अपडेट करते हैं। इसी के आधार पर जमीन की रसीद कटती है। अब जमीन विवाद में भारी कमी आने की संभावना है, यानी कल तक रजिस्ट्री ऑफिस को आपत्ति करने का अधिकार नहीं था, लेकिन भूमि विवाद पर मामला कोर्ट में चला जाता था। वहीं भूमाफिया एक ही जमीन को कई लोगों को बेच देते थे। मैं आपको बता दें कि अगर आप फ्लैट या अपार्टमेंट बनाए हैं अपनी जमीन पर तो उसके लिए क्या कुछ नियम बने हैं। राज्य में लोगों के पास वंशानुगत जमीन है, अभी भी जमीन दादा या परदादा के नाम से है। परिवार के लोगों के बीच बंटवारा मौखिक है। ज्यादातर परिवार के सभी लोगों के नाम से अलग-अलग जमीन की जमाबंदी कायम नहीं है। ऐसे में लोग जमीन की खरीद बिक्री नहीं कर पाएंगे। हालांकि फ्लैट या अपार्टमेंट की रजिस्ट्री करवाने में ये नियम लागू नहीं होगा। पुराने फ्लैट या अपार्टमेंट की रजिस्ट्री होल्डिंग नंबर के आधार पर हो सकेगी। देखिए, Patna High Court ने जमीन विवाद को लेकर ये बड़ा फैसला लिया है। अगर आप भी अपने पुश्तैनी जमीन को बेचना चाहते हैं तो ये अब आपके लिए आसान नहीं होने वाला है। वहीं जो अगर आपकी जमीन पर फ्लैट या फिर किसी तरह का अपार्टमेंट है तो उस पर यह नियम लागू नहीं होता है। आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.